नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे पोहे से कटलेट। तो ये बनाना बिल्कुल आसान है, इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले पोहे। तो ये पोहा जो है, मोटा हो या बारीक हो, चलेगा। सबसे पहले इस पोहे को हम वॉश कर लेंगे। एक से दो पानी अच्छी तरह साफ़ कर दे ताकि इसका जो ऊपरी गंदगी है वो साफ़ हो जाए। उसके बाद इसके पानी को हम हटा देंगे। फिर इसमें हम पानी डाल करके इसे हम पाँच मिनट के लिए भीगने देंगे ताकि ये अच्छी तरह से ये फूल जाए। तो पाँच मिनट के बाद फिर इसे हम देखेंगे। इसके साथ हमें चाहिए दो बॉयल आलू कद्दूकस किया हुआ। तो या तो आप हाथ से भी इसे तोड़ सकते हैं या आप इसे ग्रेट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें दो बॉयल्ड आलू चाहिए तो उसे हम अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे। ये आलू तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, जो पोहा में हमारा जो भींग गया है अच्छी तरह से उसे हम स्ट्रेनर में डाल करके इसे हम पानी को अलग कर लेंगे। दो मिनट के बाद फिर इससे हम अच्छी तरह से निकाल करके इसे अच्छी तरह से मसल लेंगे। इसे डो फॉर्म में बनाना है तो हमें हाथ से ही मसल मसल के इसे, ये सॉफ्ट हो जाता है तो बहुत आसानी से ये मिक्स हो जाता है। फिर इसके बाद हम ये जो आलू है उसे भी हम डाल देंगे और उसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो पोहा और आलू दोनों अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब इसमें हम बाकी के मसाले डालेंगे और प्याज वगैरह डालेंगे। तो सबसे पहले एक छोटा प्याज है, दो तीन हरी मिर्च है, अदरक है और ये है बीट, ये हरा धनिया है। आप इसमें और भी मनपसंद चीज़ें डाल सकते हैं। अब ये मसाला है, काला नमक है, भुना हुआ जीरा है, चिली फ्लेक्स है, नमक है और चाट मसाला। ये सब छोटा चाय के चम्मच से एक एक चम्मच है। तो इस सभी मसालों को हम नमक को इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम इसका हम कटलेट बनाएँगे। तो कटलेट तो बहुत तरह से बनाया जाता है, बहुत ऐसा चीज़ मिक्स करके, वेज कटलेट, सूजी डाल करके, पोहे डाल करके बहुत तरह से बनाया जाता है। तो आज हम बनाएँगे हार्ट शेप का।
तो ये एक तरह से कटर है, कुकी कटर, उसी में हम आलू के मिश्रण को डालेंगे और दबा दबा के दोनों साइड से बिल्कुल बराबर कर लेंगे हम, ताकि हमारा जो शेप है वो बिगड़े नहीं और अच्छी तरह से निकल के आए। तो इस तरह से हम कटलेट को अच्छी तरह से दबा लेंगे और फिर इसे हल्के हाथों से प्रेस करते हुए नीचे की ओर प्रेस करेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा शेप बन करके देखिए निकल आया है हार्ट शेप, कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी। तो इस तरह से हम सभी कटलेट को बनाएँगे और हल्के हाथों से दबा के इसे हम निकाल लेंगे। तो ये हो गया हमारा हार्ट शेप का कटलेट। ऐसे गोल भी बनाया जाता है, ओवल शेप में बना सकते हैं। तो इसी तरह से हम सभी मिश्रण से कटलेट का शेप बना लेंगे। ये तैयार हो गया है। तो इसे हम करेंगे सेलो फ्राई। और भी इसमें अगर हम बाइंडिंग डालते हैं तो हमें करना था डीप फ्राई। तो इसे हम सेलो फ्राई करेंगे। तो कम तेल में हम एक एक करके सभी कटलेट्स को डालेंगे। एक बार में चार ही डालेंगे और इसे हम पकने देंगे कम से कम दो मिनट के लिए और बिल्कुल लो फ्लेम में। इसे हम फिर पलट लेंगे। फिर इधर भी हम एक से डेढ़ मिनट तक और पकाएँगे। तो इस तरह से देखिए हमारा कटलेट बन करके रेडी है। चटनी के साथ, सॉस के साथ आप इसे परोस सकते हैं। ये बहुत ही ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। बहुत ही अच्छा कटलेट बना है। मैं इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ। और ये बीट डालने से ये इसका कलर थोड़ा सा हल्का पिंक में आ गया है। बहुत ही देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है ये। बहुत ही टेस्टी चटपटा है। तो इस तरह से आप इसे एक बार ज़रूर कटलेट बनाएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।